Hi guys and welcome back to your own channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 25th of December 2020. तो आज है तारीख 25 दिसंबर 2020। आज की तारीख से जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। Now guys, video में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को बताऊंगा कि ये जो video सीरीज है ये आपके सभी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज है। इसके अंदर आप लोगों को डिटेल्ड में आर्टिकल का डिस्कशन मिलता है और अगर आप लोग इस आर्टिकल को अच्छी तरीके से गो थ्रू कर लेते हो then you will be able to tackle the MCQs easily. आप लोग आराम से MCQs को सॉल्व कर पाओगे। ओके, now बढ़ते हैं आगे गाइज। अगर आप लोगों को इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, उस टेलीग्राम के लिंक के ऊपर क्लिक करो और जाकर उस चैनल को ज्वाइन करो, क्योंकि वहां पे आप लोगों को डेली बेसिस पे इस लेक्चर की पीडीएफ तो मिलती ही है, साथ में डेली the Hindu newspaper मिलता है। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबा लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आपको डेली बेसिस पे इन वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ठीक है, नाउ बढ़ेंगे आगे और स्टार्ट करेंगे अपना डिस्कशन। और डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को एक और छोटी सी चीज़ ये बताऊंगा कि देखो, MCQs आप लोग तभी सॉल्व कर पाओगे जब आप इन ऐसे आर्टिकल्स को डिटेल में डिस्कस कर पाओगे। ठीक है, ऐसे आर्टिकल्स को आप अच्छे तरीके से पढ़ पाओगे। ठीक है, अगर आपको समझ होगी आर्टिकल की then आप आराम से MCQs को सॉल्व कर पाओगे। डायरेक्टली अगर आप MCQs देखते हो, क्योंकि मैंने बहुत सारी वीडियोस, ज़्यादातर वीडियोस MCQs की ही अपलोड होती हैं, ठीक है, तो डायरेक्टली अगर आप MCQs करते हो तो उसका बेसिक आर्टिकल आप नहीं सीख पाओगे। अगर आप बेसिक सीख लेते हो यहाँ पर तो आप MCQs भी इजीली सॉल्व कर पाओगे। ओके, now यहाँ पे बढ़ते हैं। सबसे पहला हमारा आर्टिकल नंबर 1 है ये वाला। यहाँ पर एक बात करी गई है, क्या सिंगापुर में एक स्ट्रीट हॉकर कल्चर है। इस तरीके का मार्केट लगता है खाने पीने का, एक आप कह सकते हो स्ट्रीट गली की तरह यहाँ पर लोग आवाज़ें लगाते हैं कि ये मिल रहा है वो मिल रहा है, आप देख सकते हो। ठीक है, इस तरीके से भीड़ लग के लोग खा रहे हैं, हर तरीके का खाना मिलता है। तो ये स्ट्रीट हॉकर कल्चर है, एक आप कह सकते हो कल्चर है, बहुत टाइम से फॉलो हो रहा है सिंगापुर के अंदर में। नाउ अब इस कल्चर को एक पहचान देने के लिए यूनेस्को ने आगे बढ़ाया हाथ और यूनेस्को ने इस कल्चर को अपने इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेज लिस्ट के अंदर डाल दिया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट क्या है, इंडिया के कौन-कौन से कल्चर्स इसके अंदर, ये सब कुछ हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में। तो जो यूनेस्को इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेजेस के बारे में डिस्कशन होने वाला है, सिंगापुर की street hawker culture as you can see in the picture, इसको एक दर्जा दे दिया गया है intangible cultural heritage by the UNESCO के द्वारा। एक इसको दर्जा दे दिया दे दिया गया है कि ये इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज है। ठीक है, ये इंटेंजिबल क्या होता है, जैसे हम लोग छू नहीं सकते, ठीक है, छू नहीं सकते, ऑब्वियसली बात है, फील कर सकते हैं उसको। तो इस टाइप का एक संस्कृति, एक इस टाइप का कल्चर चल रहा है यहाँ पर। नाउ आगे बढ़ेंगे हम लोग। देखो यहाँ पर जो ये स्ट्रीट हॉकर मार्केट है, इसके अंदर फूड जो मिलता है बहुत सस्ता सा, cheap delicious food, Chinese food मिलता है, मलाय इंडियन ओरिजिन्स मिलते हैं और बहुत सारे फूड्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं।
ओके, नाउ यहाँ पे अगर हम बढ़ेंगे तो ये जो इंटेंजिबल कल्चर है ये पार्ट ऑफ अ कल्चर है जी, ठीक है, बिल्कुल, जो कि हम लोग छू नहीं सकते। मैंने जैसा बताया, जिसको हम लोग छू नहीं सकते, बस इसको रिकॉर्ड कर सकते हैं, हम देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं इसको, है ना, फील कर सकते हैं इसको। जैसे कि परफॉर्मिंग आर्ट्स, जैसे कि सॉन्ग हो गए, म्यूजिक, ड्रामा, स्किल्स, क्राफ्ट्स, ये सब सॉन्ग को आप छू सकते हो। कहाँ से छू सकते हो? कहीं से भी नहीं, आप उसे फील कर सकते हो। तो वो एक इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज है। अगर हम बात करें convention for the safeguarding of the intangible cultural heritage was adopted in 2003। 2003 में ये सिस्टम को अडॉप्ट करा गया था। उसके बाद जो यूनेस्को है उसने एक लिस्ट मेंटेन करी और उस लिस्ट का नाम है इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेज। जिस जो भी ऐसे पॉपुलर इंटेंजिबल हेरिटेजेस होते हैं, इंटेंजिबल कल्चर होते हैं, उनको यूनेस्को इस लिस्ट के अंदर डालता है और इस पर्टिकुलर लिस्ट के अंदर वो कल्चर आते ही एक प्रोटेक्शन के अंडर में आ जाता है, क्योंकि यूनेस्को जैसे ही उस कल्चर को इस लिस्ट के अंदर डालेगा तो उसको पूरी तरह से सपोर्ट भी करेगा। ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, सपोर्ट करने के लिए उसको डालता है क्योंकि वो कल्चर एक बहुत ही बढ़िया पॉपुलर फेमस कल्चर है, साथ ही साथ वो खतरे में भी है, तो उसको वो लिस्ट के अंदर डालता है ताकि उसको सपोर्ट कर सके। ओके, नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये जो लिस्ट है, लिस्ट ऑफ इंटेंजिबल कल्चर की, ये एक एनुअल लिस्ट है जो कि फोकस करती है बहुत सारे फॉर्म्स ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट पर, बहुत सारे आउटस्टैंडिंग वैल्यू जिनकी हो और या फिर वल्नरेबल हो, यानी कि जो कि कम होते जा रहे हो उन, क्योंकि उन्हें सपोर्ट नहीं मिल पा रहा, इस वजह से वो खत्म होता जा रहा है कल्चर, तो उसको मेंटेन करने के लिए यूनेस्को इस लिस्ट के अंदर डालता है ये सारे कल्चर। अब जो प्रोग्राम है, कौन-कौन से टाइप्स के प्रोग्राम इन लिस्ट के अंदर डाले जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव लिस्ट को डाला जाता है, दूसरा जो है urgent safeguarding list. Representative list यानी कि बहुत फेमस कल्चर है भाई, ठीक है, चलो उसमें खतरा भी नहीं है, खत्म नहीं, खत्म होने का कोई खतरा नहीं है, लेकिन बहुत फेमस कल्चर है तो उसको रिप्रेजेंट करने के लिए वो इसके अंदर लिस्ट में डाल देगा। दूसरे टाइप के कौन से कल्चर्स होते हैं, अर्जेंट सेफ गार्डिंग लिस्ट, एक ये इस टाइप की लिस्ट है जिसके अंदर जो कल्चर हमारा डूब रहा है, जो कल्चर हमारा खत्म होता जा रहा है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोग इस लिस्ट के अंदर डालते हैं। तो यूनेस्को दो लिस्ट मेंटेन करके चलता है। ओके, नाउ आगे बढ़ेंगे, उसके बाद कुछ डोमेन्स हैं, तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा मेनली पांच ब्रॉड डोमेन्स हैं जिसके अंदर इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेज देखने को मिलता है। सबसे पहले ओरल ट्रेडिशन हो गए, ठीक है, एक्सप्रेशंस हो गए, या फिर, अ, देखो ये सारी चीजें देखने को मिलेंगी। दूसरा कोई आर्ट्स है तो उसके ऊपर फोकस करता है, या फिर सोशल प्रैक्टिस, कोई धर्म से रिलेटेड फेस्टिवल इवेंट्स हो गया, उनके ऊपर यूनेस्को ध्यान देता है। नॉलेज हो गए, प्रैक्टिस हो गए, नेचर को लेकर, यूनिवर्स को लेकर, उसके ऊपर यूनि-, अ, जो यूनेस्को है वो ध्यान देता है। ट्रेडिशनल क्राफ्टमैनशिप हो गई, उसके ऊपर भी यूनेस्को ध्यान देता है। इन सब चीजों के ऊपर मेनली फोकस करता है इस इंटेंजिबल कल्चर के लेकर। ओके, तो ये था आर्टिकल, यहाँ पर हम लोगों ने देखा। अब थोड़ा सा हम लोग बात करते हैं, एक इंपॉर्टेंट लाइन भी आते हैं यहाँ पर। Total of 13 intangible culture heritage elements from India have been inscribed till the date on, on the UNESCO's representative list. अगर हम बात करें इंडिया के भी कुछ ऐसे कल्चर हैं जो कि यूनेस्को की लिस्ट के अंदर हैं, और वो कितने कल्चर हैं? Total of 13 intangible culture heritages हैं ऐसे, ठीक है। तो आपको याद रखना है इंडिया के भी कुछ कल्चर्स हैं। नाउ आते हैं हम लोग सेकंड आर्टिकल के ऊपर। यहां पर इस आर्टिकल के अंदर किसान दिवस के बारे में बात करी गई है और बोला जा रहा है नेशनल फार्मर्स डे मनाया जाता है या फिर किसान दिवस सेलिब्रेट करा जाता है पूरे हमारे कंट्री में ऑन दिसंबर 23। 23 दिसंबर को हम इस किसान दिवस को सेलिब्रेट करते हैं ताकि हम लोग एक ऑनर कर सकें, सम्मान दे सकें इंडिया के किसान को, ठीक है। देखो किसान दिवस मनाया तो जाता है, लेकिन साथ ही साथ बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है किनकी? हमारे नेशन के पांचवें प्राइम मिनिस्टर की, जिनका नाम था चौधरी चरण सिंह। पिक्चर देख सकते हो आप, इनकी बर्थ एनिवर्सरी भी मनाई जाती है। इनका बहुत बड़ा रोल रहा है किसान को आगे बढ़ाने में। देखेंगे आगे तो जो चौधरी चरण सिंह जी हैं, इनको यहाँ पर इन्होंने क्या एक प्राइम मिनिस्टर बने थे ये 1979 से लेकर 1980 में यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है। और कंट्री के मोस्ट फेमस पीजेंट लीडर थे। अगर हम बात करें लेबर की कैटेगरी में तो बहुत बढ़िया एक लीडर थे। और यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा चरण सिंह, इन्होंने सर्व करा twice as a chief minister of Uttar Pradesh. Uttar Pradesh के ये दो बार चीफ मिनिस्टर भी बने और बहुत सारे तगड़े तगड़े बिल्स को ये लेकर आए, ठीक है। जैसे कि land utilisation bill of 1939, debt redemption bill in 1939, इस तरीके के बिल्स लेकर आए। और इन्होंने जो बहुत ही बेहतरीन काम किया था वो क्या करा, यूपी में से इन्होंने जमींदारी सिस्टम को एबॉलिश कर दिया था, हटा दिया था। ये एक बहुत ही बेहतरीन काम था। हिस्ट्री पढ़ी होगी आप लोगों ने तो आप लोगों को जरूर मालूम होगा what is zamindari system, ठीक है, क्या है। अगर आप लोगों को मालूम है तो जमींदारी सिस्टम क्या था नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना जिन लोगों को मालूम है। जिन लोगों को नहीं मालूम है और उन लोगों को क्या करना है, जाकर पढ़ना है और उसके बाद नीचे कमेंट में टाइप करना है, जिससे कि आप लंबे समय तक याद रख पाओगे। ओके, नाउ आगे बढ़ेंगे। यहां पर देखो वही बात है जो हमने अभी देखा। साथ ही साथ 23 दिसंबर 1978 में ही founded the Kisan Trust, a non political non profit making body. इन्होंने किसान ट्रस्ट को फाउंड किया 23 दिसंबर को, ठीक है। उसके बाद से हम लोग यहाँ पे किसान दिवस को सेलिब्रेट भी कर रहे हैं, ठीक है। और 2001 की बात है, गवर्नमेंट ने डिसाइड किया था कि चौधरी चरण सिंह जी को रिकॉग्नाइज करना कि इनका एक बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन है एग्रीकल्चर सेक्टर में या फिर फार्मर्स को बढ़ावा देने में बहुत ही बड़ा इनका सपोर्ट है। और साथ ही साथ इन्होंने ये दिवस बनाया, इन्हें इन चरण चौधरी चरण सिंह जी इस तरह इस तरह का दिवस लेकर आए जिसको हम लोग किसान दिवस बोल रहे हैं, ठीक है। तो इन इन्होंने काफी बढ़ावा दिया है हमारे फार्मर्स को। ओके, नाउ आते हैं हम लोग आर्टिकल नंबर 3 के ऊपर। इस आर्टिकल में बात हो रही है ग्रीन नेशनल हाईवे कॉरिडोर्स के बारे में।
जो हमारा केंद्र सरकार है और वर्ल्ड बैंक है, इन दोनों ने आपस में मिलकर एक साइन करा है डील, और वो कितने रुपए की है, रुपए नहीं डॉलर्स में बताया गया है, 500 यूएस मिलियन डॉलर्स की प्रोजेक्ट है ये। इसमें क्या होगा, जो इंडिया है वो यहाँ पे पैसा लेने के बाद बहुत बढ़िया हाईवे कंस्ट्रक्शन करने वाला है, जैसा आप लोगों को पिक्चर में दिख रहा है। और ये हाईवे कॉरिडोर्स बनने वाले हैं कहाँ पर, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश। ये हाईवे जो होंगे वो ग्रीन नेशनल हाईवे होंगे, हरे भरे, और जो ये हाईवे का कंस्ट्रक्शन होगा वो भी एक एनवायरमेंटल फ्रेंडली होगा। ओके, नाउ आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल में आप लोगों को देखने को मिलेगा। जो green national highway corridors project है ये सपोर्ट करेंगे किसे, रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज मिनिस्ट्री को, ताकि ये लोग कंस्ट्रक्ट कर सकें सात सौ तिरासी किलोमीटर का हाईवे बहुत सारी ज्योग्राफीज में, जो कि हम लोग को अलग अलग मैंने जैसा जगह बताया वहां पे बनाने हैं। साथ ही साथ जो ये प्रोजेक्ट है ये ये किस चीज़ में मदद करेगा, इतना पैसा आएगा तो फिर हम लोग कैसे बनाएंगे, एक ग्रीन हाईवे प्रोजेक्ट को लेकर चलेंगे, जिसका मतलब है कि हम लोग इस तरीके से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें कि एनवायरनमेंट के ऊपर कोई साइड इफेक्ट ना पहुंच सके। जैसे कि जो green house green house gas का जो एमिशन है उसको हम लोग कम कर सकें जब हम कंस्ट्रक्शन करें या फिर हाईवे को मेंटेन करें, तो उसके अंदर हम ग्रीन हाउस गैसेस, जैसे कि बहुत सारी हार्मफुल गैसेस हैं जो कि कंस्ट्रक्शन के दौरान निकलती हैं, उन सभी गैसेस को हम लोग कंट्रोल कर सकें। बहुत सारे आप कह सकते हो पॉल्यूशन होता है, उन सबको कंट्रोल कर सकें, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर एक ग्रीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करा जा रहा है। ओके, तो उसी में यहाँ पर उसी के बारे में बताया गया है। जो ये प्रोजेक्ट है ये कैपेसिटी बढ़ा देगा किसकी, मिनिस्ट्री ऑफ रोड और ट्रांसपोर्ट की, हाईवेज की, ताकि ये लोग एक बहुत ही बढ़िया सेफ्टी और ग्रीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके आगे बढ़ सकें। ओके, नाउ उसके बाद आते हैं फोर्थ आर्टिकल के ऊपर आज के, और ये भी एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। यहाँ पर क्या है, बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज के बारे में बात करी गई है। इंडियन आर्मी और बैंक ऑफ बड़ौदा, इन दोनों ने आपस में मिलकर एक एमओयू साइन किया है। MOU stands for memorandum of understanding. तो इसको साइन करा गया बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज के लिए, ठीक है। इसका नाम दिया गया बड़ौदा मिलिट्री सैलरी पैकेज। इसमें क्या होगा, जो बैंक ऑफ बड़ौदा होगा वो हमारे जो मिलिट्री पर्सनल हैं, यानी कि जो भी हमारे रिटायर्ड पर्सन्स हैं, ये भी लोग जो मिलिट्री में थे, इन लोगों को सर्विस देगा, बहुत बढ़िया बढ़िया सर्विस प्रोवाइड करवाएगा। कौन कौन सी सर्विस प्रोवाइड करवाएगा आगे हम लोग बात करेंगे। जो ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, ये यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा बहुत सारी सर्विस देने वाला है किसे, retired person of Indian army. Indian army के जो भी रिटायर्ड लोग हैं उन सबको बैंक ये सर्विस देगा, और वो सर्विस कौन कौन सी होंगी इसके बारे में आगे हम लोग देखेंगे। देखो आगे चलेंगे, सबसे पहले यहाँ पर आपको सर्विस देखने को मिलेंगी। जो ये पैकेज है क्या देने वाला है? एक तो पर्सनल एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर देगा, दूसरा परमानेंट टोटल डिसेबिलिटी कवर की सर्विस देने वाला है, तीसरी पार्शियल डिसेबिलिटी कवर की सर्विस देने वाला है, साथ ही साथ हायर एजुकेशन कवर की, या फिर गर्ल चाइल्ड जो मैरिज कवर है उसके लिए, या फिर डेथ हो जाती है in case of serving personnel, तो इन सब के लिए पैसा प्रोवाइड करवाएगा, सर्विस प्रोवाइड करवाएगा बैंक ऑफ बड़ौदा। किसको प्रोवाइड करवाएगा? जो कि रिटायरिंग पर्सन है हमारे इंडियन आर्मी के। बहुत सारी सर्विसेज और हैं, जैसे कि अनलिमिटेड आप ट्रांजैक्शन कर सकते हो एटीएम से। देखो हर जगह पर क्या होता है, एटीएम के अंदर एक लिमिट होती है, ठीक है, एक लिमिट के ही आप उस, उसी के थ्रू ट्रांजैक्शन कर सकते हो, लिमिट से बाहर नहीं कर सकते। यहाँ पे आपके लिए अनलिमिटेड कर दी गई है, आपके लिए नहीं, जो हमारे रिटायर्ड इंडियन आर्मी है उनके लिए। साथ ही साथ बहुत सारे जो वेरियस सर्विस चार्जेस होते हैं लोन्स में, उन सबको खत्म कर दिया गया है उन लोगों के लिए। आरटीजीएस और एनईएफटी में अगर हम बात करें, इनकी फैसिलिटी बहुत बढ़िया प्रोवाइड करवाई गई है। अगर आप लोग कहीं से मनी आरटीजीएस करते हो या एनईएफटी करते हो तो उसका एक्स्ट्रा चार्ज आता है, तो वो एक्स्ट्रा चार्ज भी इनका नहीं लगेगा, ठीक है। फ्री डिमांड ड्राफ्ट होगा, बैंकर्स चेक होगा, बहुत सारे डिस्काउंट्स होंगे, लॉकर रेंट के ऊपर डिस्काउंट मिलेगा, बहुत सारे अदर एडिशनल बेनिफिट्स मिलने वाले हैं अगर ये लोग कार्ड्स को इस्तेमाल करेंगे तो। तो काफ़ी बढ़िया स्टेप उठा रहा है बैंक ऑफ बड़ौदा, ठीक है। और बैंक ऑफ बड़ौदा की अगर हम बात करें तो इसके जो नेटवर्क हैं 8200 डोमेस्टिक ब्रांचेस हैं, साथ ही साथ 20,000 बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट टच पॉइंट्स हैं इसके। ओके, नाउ यहाँ पे बात करेंगे आर्टिकल नंबर 5 की, और इस आर्टिकल में बताया गया है जो medium range surface to air missile है, इसको लॉन्च कर दिया गया है डीआरडीओ के द्वारा। नाउ डीआरडीओ क्या है? Defence research and development organisation, ये आप लोग को मालूम होना चाहिए। और डीआरडीओ का काम क्या है? जो भी हमारा डिफेंस सिस्टम है उसको देखता है। ओके, तो डीआरडीओ ने अचीव करा एक बहुत ही बढ़िया माइलस्टोन, किसके साथ? With maiden, with the maiden launch of medium range surface to air missile. Medium range surface to air missile, तो इसका नाम दिया गया है मीडियम, फिर से बता रहा हूं, एम आर एस ए एम, ठीक है, stands for medium range surface to air missile, यानी जमीन से हवा में छोड़ने वाली जो मिसाइल है वो इस तरीके की ये लॉन्च कर दी गई है। कहां से लॉन्च करी है? तो ये कोस्ट ऑफ ओडिशा से लॉन्च करी है, ज्यादातर डीआरडीओ वहीं से लॉन्च करता है। तो जो ये मिसाइल है कंप्लीटली हाई स्पीड है। और अगर हम दूसरी चीज देखें तो ये जो आर्मी वर्जन है एम आर एस एम, जो ये मिसाइल है सरफेस टू एयर मिसाइल, ये डेवलप करी गई जॉइंटली डीआरडीओ के द्वारा, डीआरडीओ यानी जो इंडिया का है उसके द्वारा, साथ ही साथ आई ए आई जो कि इसराइल के द्वारा, इन दोनों ने आपस में मिलकर इसको डेवलप करा है इस मिसाइल को। तो ये जो सरफेस टू एयर मिसाइल है, आर्मी वेपन सिस्टम है, इसमें क्या क्या चीजें दे रखी हैं? कमांड पोस्ट दे रखा है, मल्टी फंक्शन रडार भी है, मोबाइल लॉन्चर सिस्टम भी है, आप इसमें मोबाइल लॉन्चर सिस्टम भी दे रखा है इसके अंदर। तो बहुत सारी बेहतरीन फीचर्स दे रखे हैं इस मिसाइल के अंदर में। तो ये लॉन्च करी गई, तो आपको याद रखना है रिसेंटली डीआरडीओ ने कौन सी मिसाइल लॉन्च करी है इसराइल के साथ मिलकर, वो है M R S A M, medium range surface to air missile. Okay, तो गाइज यहाँ पर इसी के साथ होता है आज का हमारा Daily Current Affairs का Video का एनालिसिस पूरी तरह से समाप्त। I hope आप लोगों को सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी।
और Video पसंद आई हो तो Video को लाइक जरूर करना, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि आप कोई भी Video की नोटिफिकेशन मिस ना कर सको। और टेलीग्राम का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको भी ज्वाइन कर लेना क्योंकि वहां पर आपको डेली बेसिस पे लेक्चर की पीडीएफ मिल जाती है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट Video में। आज के लिए bye bye, have a nice day.